Hello Dosto, Electrical Beast में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम 12+12 Slot की Ceiling Fan का रिवाइंडिंग सीखेंगे, जो कि 100% प्रैक्टिकल होगा और पूरा वाइंडिंग हाथ से करेंगे और साथ में इसका Winding data ही बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं इसके पहले भी Ceiling Fan का वाइंडिंग वीडियो बना चुका हूं, जो कि 14+14 Slot की था और 12+12 Slot का हाई स्पीड था। वो वीडियो चैनल के प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएगा दोस्तों। लेकिन ये जो स्टेटर दिख रहा है ये हाई स्पीड नहीं है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर चैनल नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो आइए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये Ceiling Fan का स्टेटर है जिसमें कि 12+12 Slot है। जो अंदर वाला खांचे आप देख रहे हैं ये 12 है और ऊपर वाले भी खांचे 12 है, इसी को 12+12 कहते हैं। ये साइज में थोड़ा सा छोटा है दोस्तों और पंखे की अपेक्षा। तो ये है स्टेटर की मोटाई जो कि 19 mm है। तो ये इसकी गोलाई है जो कि 31 सेंटीमीटर है और इसका आरपीएम 465 है। दोस्तों ये 220 से 230 वोल्ट पे रन करता है और इसकी ब्लेड की साइज 42 इंच है। दोस्तों हम इस फैन की वाइंडिंग Copper Wire से करने वाले हैं। तो कॉपर एस डब्ल्यू जो इसमें क्या लगेगा और इसमें टर्न कितने लगेंगे रनिंग और स्टार्टिंग में, इस डेटा को मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। इसके पहले हम इसे वाइंडिंग पोजीशन में लाते हैं जिससे कि हमें हाथ से वाइंडिंग करने में कोई दिक्कत न हो। तो दोस्तों इसे हाथ से वाइंडिंग करने के लिए हमें एक वाइस की जरूरत पड़ेगी। ये रहा वाइस। अब आइए इसे वाइस को सेट कर लेते हैं टेबल में। तो दोस्तों मैं इस स्टेटर को वाइस के अंदर फिट कर लिया हूं ताकि ये हिले नहीं। और दोस्तों अगर आपके पास वाइस ना हो तो आप इस स्टेटर को कहीं भी ऐसे रख के और ऊपर से आप यहाँ पे कैप्चर प्रयोग कर सकते हैं किसी भी पत्ती का या पिन का, या यहाँ पे आप दोनों साइड कील लगाकर दो दो कील इसको आप कैप्चर कर सकते हैं। ये जो आप होल देख रहे हैं यहीं से हमारी पंखे का लीड बाहर निकलता है यहाँ से। तो हम कभी भी इसके साइड से ही बाइंडिंग अपना शुरू करते हैं, एक दो स्लाट साइड से। तो हम बाइंडिंग अपना यहाँ से शुरू करेंगे दोस्तों। हमें रिवाइंडिंग करते समय इस टाइप का पेपर का आवश्यकता पड़ता है दोस्तों। ये ट्रिम्प्लेक्स पेपर है 7 नंबर का दोस्तों। इस पेपर को हम लंबाई में काट लेंगे जैसा कि मैं काटा हूँ, और इस पेपर की चौड़ाई होगी हमारे स्टेटर की चौड़ाई से 4 mm बड़ा। तो अभी मैं आगे इसको यूज करने का तरीका बताऊंगा। दोस्तों ये वायर का ट्रे है जो कि एस डब्ल्यू जी 36 है। इस Ceiling Fan में 36 नंबर का तार सबसे पहले स्टार्टिंग वाइंडिंग में हम लगाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले किसी भी Ceiling Fan का स्टार्टिंग वाइंडिंग किया जाता है जो कि अंदर वाली स्लाट में होता है, जो नीचे जो स्लाट दिख रहे हैं स्टार्टिंग वाइंडिंग की स्लाट है। तो सबसे पहले हम इस पेपर को हमें जिस स्लॉट से वाइंडिंग शुरू करना है उसी स्लॉट में इस पेपर को इस प्रकार से लगाएंगे। दोस्तों हमें पेपर इस प्रकार लगाना है कि थोड़ा पेपर मतलब 2 mm पेपर इस स्टेटर के इस साइड रहे और 2 mm पेपर उस साइड रहे, यानी बीचों बीच लगेगा ये पेपर।
दोस्तों कुछ इस प्रकार से इस पेपर को लगाना चाहिए। अब दोस्तों हम इस वायर को इस वायर को हम तुरंत यहीं पे डबल करेंगे, कुछ दूर यहाँ पे लमसम छः इंच दूरी का डबल लेंगे इस वायर को ऐसे, और इस वायर को लपेट लेंगे दोनों वायर को एक साथ। डबल करने का मकसद ये हुआ दोस्तों कि ये हमारे जो लीड निकलेगा वो डबल निकले, यानी मजबूत निकले। और देखिए दोस्तों हम सबसे पहले बाएं हाथ की तरफ इस लीड को हम निकाल रहे हैं ऐसे, और इस लीड को शाफ्ट में बांध लेंगे ताकि लीड खींचा ना करे। हमारा ये लीड जो पहला लीड है वो बाएं साइड से निकला हुआ है। ये स्टार्टिंग बाइंडिंग का ये पहला लीड है दोस्तों। अब यहीं से हम बाइंडिंग शुरू करेंगे और इस वायर के ट्रे को हम नीचे रख लेंगे ज़मीन पर कहीं भी। दोस्तों हम इस इसको यहाँ से घुमाएंगे। अब इस Slot में, इसके अगले वाले Slot में ऐसे लगाएंगे जिस Slot में पेपर लगा चुके हैं। इस दो ही Slot में हम बाइंडिंग सबसे पहले करेंगे जिसमें पेपर लगा हुआ है। तो हमारा ये एक टर्न हो गया दोस्तों इसमें। फिर ऐसे ये करेंगे और ऐसे कर देंगे तो हमारा दो टर्न हो गया। इसमें दो टर्न हो गया है। ऐसे ही करके हम इसमें साढ़े तीन सौ टर्न यानी तीन सौ पचास टर्न बांधते हैं, यानी कि हमारा स्टार्टिंग बाइंडिंग में इस फैन का डेटा रहेगा 350 टर्न 36 नंबर से। तो आइए फटाफट इसको 350 टर्न बांध देते हैं। तो ऐसे ही हम टर्न को गिनते रहेंगे और बांधते रहेंगे, गिनती भूलना नहीं है दोस्तों। ऐसे करके हम 100 टर्न इसमें लगाएंगे और 100 टर्न के बाद से कुछ सेटिंग प्रक्रिया करना रहता है जो कि मैं आपको 100 टर्न होने के बाद बता रहा हूँ। दोस्तों इस कॉइल में 100 टर्न हो गया है। अब हमें इस 100 टर्न के बाद से ऐसे लकड़ी एक लेना है, बांस का या फाइबर का, और इस लकड़ी से हमें सेट करना है क्योंकि हमें इसमें बहुत सारे अभी टर्न डालने हैं। 100 टर्न हुआ है अभी, तो इसको सेट कर लेंगे तो टर्न डालने में आसानी हो जाएगा। और सेट करने के बाद से दोस्तों ये जो पेपर है ये आगे पीछे करते रहना चाहिए ताकि पेपर सेंटर में रहे, ज़्यादा पीछे या ज़्यादा आगे ना हो जाए। प्रत्येक 100 टर्न के बाद से हमें इसको बारी बारी से सेटिंग करना है। ये अब एक कॉइल को हम साढ़े तीन सौ टर्न करके जल्दी कंप्लीट कर देते हैं। यहाँ पे पहले Slot में साढ़े तीन सौ टर्न हो गया है। अब हम अगले Slot में जाएंगे, यानी स्टार्टिंग वाइंडिंग का अगली Slot में को अगली Slot में लगाएंगे, जैसा कि मैं लगा रहा हूँ कुछ इस तरह। तो यहाँ पे वाइंडिंग समझना है दोस्तों कि पहला कॉइल का वाइंडिंग हम इस दिशा से कर रहे थे, आप देखिए ऐसे, यानी इस टाइप से हम पहले कॉइल का वाइंडिंग कर रहे थे, तो दूसरी कॉइल का वाइंडिंग सीधे इसके उल्टा करेंगे हम। तो पहले कॉइल का वाइंडिंग हम ऐसे कर रहे थे तो दूसरी कॉइल का वाइंडिंग हम ऐसे करेंगे। तो देखिए पहला कॉइल का वाइंडिंग हम दो टर्न करके आपको दिखा रहा हूँ, ऐसे कर रहे थे। तो इस कॉइल को हम सीधे ऐसे लेंगे, इस कुछ इस प्रकार से ऐसे। पहला कॉइल इस राउंड से वाइंडिंग हुआ, दूसरा कॉइल ठीक इसके उल्टा राउंड से वाइंडिंग होगा ऐसे, तो और तीसरा फिर इसके उल्टा, दूसरे के उल्टा से होगा, मतलब एक उल्टा और एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा वाइंडिंग होता जाएगा। तो आइए दूसरे कॉइल में भी साढ़े तीन सौ टर्न कंप्लीट कर लेते हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों दो कॉयल बैठ चुके हैं Slot में। लकड़ी का प्रयोग कर रहा था सेट करते समय कुछ इस प्रकार से, और यहाँ पे मैं रस्सी का प्रयोग कर रहा था। रस्सी का प्रयोग करने का मकसद ये है दोस्तों कि यहाँ एक Slot में दो कॉयल है, एक कॉयल पहले से था और एक कॉयल को लपेटा जा रहा था, तो यहाँ पे लकड़ी घुस नहीं पा रहा था, इसीलिए हम इसके ऊपर से रस्सी से सेटिंग कर रहे थे हर सौ टर्न के बाद। अब यहाँ पे एक कॉयल सीधा और एक कॉयल उल्टा बैठ चुका है। अब तीसरा नंबर का बारी आता है, हम यहीं से इस पेपर को ऐसे लगाएंगे और इस, इस कॉयल को हम ऐसे ऐसे बांधे हैं, तो इसके उल्टा इसको बांधेंगे, यानी इसको ऐसे बांधेंगे। तो आइए हम यहाँ पर बारहों कॉयल को बांध कर, यानी नीचे वाले Slot में स्टार्टिंग बाइंडिंग को बारह कॉयल को बांध कर फिर आपसे मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ बारहवां कॉयल भी बना गया जिसमें साढ़े तीन सौ टर्न थे। अब यहाँ पे ध्यान ये देना है कि हमारा लीड अब इस साइड यानी बाएं हाथ के साइड निकल रहा है ये लास्ट वाले कॉयल से, और फर्स्ट वाले कॉयल से भी बाएं हाथ की तरफ से निकला हुआ है। देखिए आपको दिखा रहा हूँ, तो ये फर्स्ट कॉयल से ये बाएं हाथ की तरफ निकला हुआ है और इस दिशा से वाइंडिंग होते गया है, एक उल्टा एक सीधा, और लास्ट कॉयल के बाएं हाथ के तरफ ये लीड निकला हुआ है। दोस्तों लीड को कभी भी डबल करके निकालना चाहिए और शुरू भी करना चाहिए तो डबल करके करना चाहिए, जैसा कि मैं किया था। और यहाँ पे एक दो टर्न और इसे डबल लीड के थ्रू कर दे रहा हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये, ये देखिए अब यहाँ पे भी डबल लीड ये निकल गया है और यहाँ पहले कॉयल से भी डबल लीड निकला हुआ है। दोनों लीड बाएं हाथ की तरफ निकला हुआ है अपने कॉयल से। ऊपर के जितने पेपर दिख रहे हैं, जो लंबा पेपर है Slot से, उसको काटना है दोस्तों। तो अब दोस्तों सबसे पहले हम इस बाइंडिंग को चेक करेंगे। तो ये दो लीड दिखाई दे रहा है। चेक करने का मकसद ये है कि हमारा बाइंडिंग बिल्कुल ठीक है कि कहीं से ब्रेक तो नहीं है। तो टेस्टिंग सीरीज लैम्प के हम चेक करेंगे दोनों वायर में। ऐसे देखिए दोस्तों हमारा बल्ब ग्लो हो रहा है, हल्की ग्लो हो रहा है, इसका मतलब हमारा बाइंडिंग ठीक है और बॉडी भी अर्थ भी नहीं है। ये देखिए अब हम इस पेपर को ऊपर की तरफ से काट लेंगे, ये स्टेटर के जड़ से काटेंगे। जहाँ तक हमारा ये स्टेटर है उसके एकदम नीचे से स्टेटर में सट कर ये कैंची हमारा चलेगा। अब इस पेपर को यहाँ से हम अलग करेंगे। ऊपर वाले पेपर काटने के बाद से हमें इस टाइप का पेपर सीट लेना है और फोल्ड करके ऐसे और दो कॉयलों के बीच में इसको डालना है ताकि दो कॉयल आपस में शॉर्ट ना करें। तो देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे दो कॉयल के बीच में इस पेपर को लगा रहा हूँ और कुछ इस प्रकार लगाना है कि पेपर इधर से डालने पर इधर दिखाई देने लगे। तो इसी प्रकार हम सारे Slot में दो कॉयलों के बीच में डाल लेंगे ताकि हमारा कॉयल सेफ रहे। तो दोस्तों मैं हर एक Slot के बीच में पेपर लगा चुका हूं और इसके अलावा मैं दोनों लीड में एक नंबर का स्लिप भी डाल दिया हूं। तो अब इस निकले हुए पेपर को हम अंदर की तरफ बैठाएंगे। तो इसके लिए हमें स्केल का प्रयोग करना है। पेपर दबाते समय हमें यह ध्यान देना है कि कॉयल स्क्रैच न कर जाए। बहुत ही आराम से इसको दबाना है।
तो दोस्तों ये Slot पेपर मैं अंदर की तरफ लगा लिया हूँ बिल्कुल अच्छी तरह से। अब आइए एक छोटी सी डायग्राम के थ्रू आपको बताता चलूँ कि इस कॉइल को मैं कैसे डाला हूँ इसमें। यहाँ पे मैंने कुछ बारह Slot बना रखे हैं। अब यहाँ से मैं स्टार्ट किया हूँ ऐसे, हम 350 टर्न इस कॉइल को हम पूरा कर चुके हैं। इस दिशा में हम लपेट रहे थे तो यहीं से इस Slot में हम आएंगे तो यहीं से ऐसे उल्टा हो लेंगे। ऐसे 350 टर्न होने के बाद से हम इसको यहाँ से उल्टा ऐसे कर लेंगे और इस प्रकार से इसमें भी हम 350 टर्न डालेंगे ऐसे, ठीक है। 350 टर्न डालेंगे तो हमारा लीड ये यहाँ पे निकलेगा। इसको हम इस Slot में ले लेंगे। तो ऐसे करके इसमें भी हम 350 टर्न डालेंगे इस तरह से, तो यहाँ पे हमारा लीड निकल जाएगा। अगली Slot में हम ऐसे डालेंगे, इस कुछ इस प्रकार से देखिए ऐसे ये लीड यहाँ निकलेगा। एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा सीधा करके साढ़े तीन तीन सौ टर्न हर एक Slot में करते जाएंगे। तो एक Slot में हमारा दो कॉयल आए हुए हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक Slot में दो कॉयल, एक ये कॉयल और एक कॉयल, दोनों कॉयल एक Slot में आए हुए हैं। तो इसी प्रकार हम एक उल्टा एक सीधा करके बारह कॉयल को हम बांध चुके हैं। तो अब आइए दोस्तों हम इस खाली Slot में रनिंग वाइंडिंग को बाइंड करते हैं। तो सेम इसी प्रकार से रनिंग वाइंडिंग को भी बाइंड करेंगे जैसा कि इसमें किए हुए हैं। जहाँ से हम स्टार्टिंग वाइंडिंग का लीड निकाले हुए थे और स्टार्टिंग वाइंडिंग का पहला कॉयल स्टार्ट किए हुए थे, ठीक उसके ऊपर से हम रनिंग वाइंडिंग का भी पहला कॉयल स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों इस कॉयल को भी मैं 36 नंबर से बाइंड कर रहा हूँ। 405 टर्न डालना है 36 नंबर से Copper Wire से। तो आइए इसको फटाफट बाइंड करते हैं। और दोस्तों हर 100 टर्न के बाद से इसको सेटिंग करते रहना है जैसा कि मैं स्टार्टिंग कॉयल को सेटिंग किया था। तो दोस्तों इस पहले कॉयल में 400 टर्न पूरा हो गए हैं और 400 टर्न पूरा होने के बाद से इस बांस की लकड़ी से या फाइबर से इसको हम ऐसे सेटिंग कर लेंगे। और देखिए यहाँ पे हम इस कॉयल को ऐसे बाइंड किए थे, यानी इस टाइप से। तो दूसरे वाले कॉयल को हम ऐसे बाइंड करेंगे। तो सबसे पहले पेपर लगा लेते हैं इसमें। तो सेम बाइंडिंग स्टार्टिंग वाइंडिंग जैसा है जो नीचे कॉयल बाइंड किया तो उल्टा एक, एक सीधा। लेकिन दोस्तों इसमें टर्न का फ़र्क है। मैं इसमें 405 टर्न बांध रहा हूँ, नीचे वाले में 350 टर्न बांधा हूँ। दोस्तों यहाँ पे रनिंग वाइंडिंग भी कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस रनिंग वाइंडिंग में भी दो लीड निकले हुए हैं। देखिए ये लीड और एक ये लीड है, ये दोनों लीड बाएं हाथ की तरफ निकले हुए हैं और स्टार्टिंग वाइंडिंग का भी दोनों लीड कॉयल के बाएं हाथ की तरफ निकला हुआ है। यहाँ पर भी हम इन सारे कॉयलों के बीच में पेपर डालते हैं जैसा स्टार्टिंग वाइंडिंग में डाले हैं। इस पेपर को भी कटिंग करके यहाँ मोड़ते हैं Slot में। अब हम यहाँ पे रनिंग वाइंडिंग को भी टेस्ट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा सीरीज टेस्टिंग लैम्प का बल्ब ग्लो हो रहा है और बॉडी अर्थ भी नहीं है, यानी वाइंडिंग हमारा बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे पेपर को मैं अच्छी तरह से सेट कर लिया हूँ। अब यहाँ पे हमें चार लीड दिखने को मिल रहे हैं, दो रनिंग के हैं, दो स्टार्टिंग के हैं। तो एक रनिंग का एक स्टार्टिंग का लीड को मैं कॉमन बना लिया हूँ और एक रनिंग और एक स्टार्टिंग है। तो इसमें से हम तीन लीड निकालेंगे और यहाँ पे मैं तीन तार का प्रयोग कर रहा हूँ दोस्तों, एक येलो कलर का, एक रेड कलर का, एक ब्लू कलर का। तो आइए फटाफट इस लीड को निकालते हैं। लीड कैसे निकाला जाता है इसका भी वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ, वीडियो लिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं या आई बटन पर देख सकते हैं।
लीड को बाहर निकाल चुका हूँ, वायर टाई से इसको बांध भी दिया हूँ, ये बिल्कुल सेपरेट हो गया है। अब आइए एक बार कंफर्म चेक यहाँ से कर लेते हैं टेस्टिंग थ्री लैम्प से। तो दोस्तों यहाँ पे ब्लू कलर वाला जो वायर दिख रहा है वो कॉमन है और रेड कलर वाला रनिंग वाइंडिंग है और पीला कलर वाला स्टार्टिंग वाइंडिंग है। तो आइए हम इसको चेक करते हैं। ये दोनों वाइंडिंग ठीक है, रनिंग और स्टार्टिंग, और बॉडी अर्थ भी नहीं है। तो अब दोस्तों हमारा वाइंडिंग कंप्लीट हो गया। दोस्तों आप किसी भी Ceiling Fan को ढाई घंटे में अपने हाथ से बिल्कुल बाइंड कर सकते हैं अगर आपका स्पीड अच्छा हो तो। तो आइए दोस्तों अब इसकी लास्ट प्रक्रिया यानी इसमें वार्निश करते हैं और इसको धूप में सुखाते हैं। तो दोस्तों ये वार्निश हो गया और अच्छी तरह से सूख भी गया है। अब आइए इसे बॉडी के साथ फिट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये रहा इसकी बॉडी, आप देख सकते हैं। बॉडी का हुलिया देखकर आप जान ही गए होंगे किस कंपनी का फ़ैन है ये। ये Orient PSPO है दोस्तों। इसको फिट करके बॉडी के साथ और इसका कनेक्शन भी कर लिया हूँ। अब आइए इसे सप्लाई देकर टेस्ट करते हैं कि ये चल रहा है कि नहीं। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा तरह से चल रहा है, बिल्कुल सीधा चल रहा है। इस तरीके से आप किसी भी Ceiling Fan का जिसका Slot 12+12 हो बिल्कुल आसानी के साथ अपने हाथ के थ्रू अपने घर पे वाइंडिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। और अगर मेरे चैनल में आप नए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके साइड का बेल आइकन और ऑल ऑप्शन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।